बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Dear students, VU Academy YouTube channel की जानिब से मैं हूं मोहम्मद फैसल शहजाद। आज इस वीडियो में हम CS606 compiler construction की थर्ड Assignment को सॉल्व करेंगे। जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि आज इसकी लास्ट डेट है और बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स ने रिक्वेस्ट की थी, तो उसकी वजह से मैं ये Assignment बनाने जा रहा हूँ। अदरवाइज़ मैक्सिमम मेरा जो फोकस होता है वो प्रोग्रामिंग की Assignment पे होता है, लेकिन आप लोगों को इसका Solution ऑलरेडी किसी ने भी प्रोवाइड नहीं किया था, इस वजह से मैंने आप लोगों के लिए ये Solution प्रिपेयर किया है। जी स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि Assignment के लिए हमें रिक्वायरमेंट क्या है, हमें टास्क क्या प्रोवाइड किया गया है, फिर उसके अकॉर्डिंग फिर हम अपना इसका Solution देखेंगे। इस Assignment में जो हमें टास्क दिया गया है वो एक ग्रामर प्रोवाइड की गई है और उसके अकॉर्डिंग फिर हमें दो डिफरेंट टास्क दिए गए हैं कि जो कि आपने इस ग्रामर के ऊपर परफॉर्म करने हैं। उसने इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन भी किया हुआ है कि the symbol S A B C, ये कैपिटल लेटर इसमें यूज़ होते हैं, इसको नॉन टर्मिनल या वेरिएबल्स कहते हैं, और स्मॉल लेटर्स यहाँ पे टर्मिनल्स कहलाते हैं। तो ये टर्मिनल सिंबल यूज़ हो रहे हैं ग्रामर के अंदर। तो हमने इस कॉन्टेक्स्ट फ्री ग्रामर को जो कि दिया गया है यहाँ पे हमने इसको यूज़ करना है और इन दो क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। फर्स्ट क्वेश्चन हमने फॉलो और फर्स्ट सेट्स फाइंड करने हैं इस लैंग्वेज के लिए, और वो फाइंड करेंगे हम बेसिकली तो ये टर्मिनल और नॉन टर्मिनल दोनों के लिए फाइंड किए जाते हैं, लेकिन यहाँ पे जो हमें टास्क प्रोवाइड किया गया है फॉर ईच नॉन टर्मिनल, और नॉन टर्मिनल कौन कौन से हैं, एस ए बी सी। जी तो फर्स्ट हमारा टास्क ये होगा और सेकंड टास्क जो है कि construct the parsing table for non recursive predictive parser for above grammar. Parsing table हमने बनाना है जिसको एल एल वन टेबल भी कहा जाता है। तो इन दो क्वेश्चन को लेके हम इसके Solution की तरफ चलते हैं। मैं कोशिश की है कि अपने बेस्ट नॉलेज और आपके हैंडआउट्स और लेक्चर्स को मैंने कंसल्ट किया है, नेट से भी प्रॉपर मैंने इसके बारे में सर्च किया है, उसके बाद मैंने Solution प्रिपेयर किया है। आप स्टूडेंट्स को भी मैं रिकमेंड कर देता हूँ, इसमें आपके हैंडआउट्स में लेक्चर नंबर 18 और 19 दोनों लेक्चर्स को आप फोकस करें अगर आप खुद प्रिपेयर करना चाहते हैं। कंप्यूटिंग फर्स्ट सेट्स ये 18 लेक्चर में टॉपिक मौजूद है, और फॉलो सेट जो है ये भी 18 चैप्टर में है, 18 जो आपका लेक्चर है। इसके बाद अगर आप नेक्स्ट देखें तो ये एल एन वन टेबल, इसको आप प्रेडिक्टिव पार्सिंग टेबल भी कहते हैं, ये लेक्चर नंबर 19 में मौजूद है। तो आप अगर इसको वेरीफाई करना चाहते हैं या खुद से थोड़ी बहुत आप लर्निंग करने के बाद इसको सॉल्व करना चाहते हैं तो मैंने इसलिए आपको टॉपिक और लेक्चर जो है वो मेंशन कर दिए हैं। अब चलते हैं इसके Solution की तरफ। हमने ये Solution ऑलरेडी प्रिपेयर किया हुआ है, ठीक है। मैं इसकी जो फाइल है वो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा। अदरवाइज़ आप खुद भी अगर टाइप करना चाहें तो इतना मुश्किल नहीं है, शॉर्ट है।
जी, सबसे पहले हमने फाइंड करना था फॉलो एंड फर्स्ट सेट। सबसे पहले हम फर्स्ट सेट फाइंड कर लेते हैं। हमारी ये ग्रामर है, हमने इसी ग्रामर को फॉलो करना है। तो फर्स्ट ऑफ एस हमने फाइंड करना है, first of A, first of B and first of C, क्योंकि नॉन टर्मिनल्स के लिए फाइंड करने जा रहे हैं और यही नॉन टर्मिनल जो हमारे पास चार हैं, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले हमने फर्स्ट ऑफ एस फाइंड करना है। एस हमारे लिए क्या प्रोड्यूस कर रहा है, एस ए एस, ठीक है। सेकेंड ऑप्शन हमारे पास क्या है, वाई एस, और लास्ट वन एप्सिलॉन। इसी तरह ए की तरफ अगर देखा जाए तो ए प्रोड्यूस कर रहा है बी, और सेकंड इसका जो प्रोडक्शन है वो ये है सी डब्ल्यू, और यहाँ पे बी देखा जाए तो ये नॉन टर्मिनल है, सी नॉन टर्मिनल है, ये डब्ल्यू टर्मिनल है। इसी तरह लास्ट जो है इसमें वी बी, इसमें भी एक नॉन टर्मिनल मौजूद है। इसी तरह अगर बी को देखा जाए तो वो क्या प्रोड्यूस कर रहा है, एक्स सी, और सी प्रोड्यूस कर रहा है जी। जी, हमने स्टार्ट करना था एस से। पहला हमने नॉन टर्मिनल लिया एस। अब इसका फर्स्ट अगर देखा जाए, इसकी फर्स्ट प्रोडक्शन को अगर देखा जाए तो ये इसकी फर्स्ट प्रोडक्शन है। इसको हम चलें यहाँ पे, अगर इसका अल्टरनेटिव अगर हमने देखना हो तो हम इसको इस तरह लिख सकते हैं। मैं इसको कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। तो ये इसकी फर्स्ट प्रोडक्शन है, ठीक है। अगर हम थोड़ा सा दोबारा इसको सेपरेट प्लेस करें और यहाँ से हम ये अगर रिमूव कर दें ये चीज़, ये इसकी सेकंड प्रोडक्शन है, ठीक है, और ये इसकी थर्ड प्रोडक्शन है जो कि एप्सिलॉन है, ठीक है। हमने इन तीनों के लिए one by one first of S find करना है। देखिए सबसे पहले फर्स्ट ऑफ एस हम फाइंड करेंगे इसके लिए, ये जो हमें दिया गया है ये इतना पार्ट, ठीक है। क्या प्रोड्यूस कर रहा है एस, ए एस। अब दोनों नॉन टर्मिनल है, इसमें देखें हमने फर्स्ट इसका ए है, तो यहाँ पे एस का फर्स्ट क्या आएगा, जो कि फर्स्ट होगा ए का। First of S is equal to first of A, तो हमें क्या करना पड़ेगा, पहले फर्स्ट ऑफ ए फाइंड करना होगा, वो फिर हम यहाँ पे प्लेस करेंगे। तो इसलिए हम यहाँ पे इसको पेंडिंग कर देते हैं, या हम ये कर सकते हैं कि नेक्स्ट दोनों के लिए हम जो है वो फाइंड कर लेते हैं फर्स्ट। यहाँ पे अगर देखा जाए एस के लिए सेकंड प्रोडक्शन में, तो हमें फर्स्ट ऑफ एस क्या मिलता है, वाई, ठीक है। अगर ये इसके प्रोडक्शन है इसकी, तो इसमें फर्स्ट कौन सा है, वाई। इसी तरह अगर नेक्स्ट देखा जाए तो वो है हमारे पास एप्सिलॉन, ठीक है। अगर इस प्रोडक्शन को देखा जाए तो यहाँ पे हमें एप्सिलॉन मिलता है, तो हमने यहाँ पे इन दो चीज़ों को कंसीडर कर लेना है, वाई और एप्सिलॉन, ये लास्ट वाली दोनों यहाँ पे हैं। ये जो तीन हैं, ये जो मैंने आपसे कहा था कि पेंडिंग कर दें, ये हम फर्स्ट ऑफ ए से लेंगे। जैसे कि आप नीचे देख रहे होंगे फर्स्ट ऑफ ए हमने जब ये फाइंड किया हुआ है तो ये तीनों यहाँ पे आ गए फर्स्ट ऑफ ए की वजह से, फर्स्ट प्रोडक्शन से, और सेकंड प्रोडक्शन से हमें वाई नॉन टर्मिनल को डायरेक्टली हम फर्स्ट ऑफ, बेसिकली यहाँ पे भी फर्स्ट ऑफ वाई आना था, लेकिन नॉन टर्मिनल का फर्स्ट वही जो होता है नॉन टर्मिनल ही होता है। जैसे फर्स्ट ऑफ वाई क्या होगा, वाई, ठीक है। फर्स्ट ऑफ एप्सिलॉन एप्सिलॉन ही होता है। इसी तरह अगर हम यहाँ पे अगर कंसीडर करें तो फर्स्ट ऑफ डब्ल्यू अगर हमें कंसीडर करना पड़े तो first of W is equal to W होता है। नॉन टर्मिनल के लिए फिर हमें नेक्स्ट देखना पड़ता है। तो यहाँ पे ये देखें लास्ट दो जो हैं वाई और एप्सिलॉन, ये हमने किस प्रोडक्शन से लिए, इस प्रोडक्शन से और इस प्रोडक्शन से। इस प्रोडक्शन के लिए हमने first of S is equal to first of A consider किया था, तो फर्स्ट ऑफ ए नीचे हमने कैलकुलेट किया हुआ है, उसको फिर हम यहाँ पे प्लेस करेंगे। अब आ जाते हैं फर्स्ट ऑफ ए में, क्योंकि हमने भी यहाँ पे ये कहा था कि फर्स्ट ऑफ ए फाइंड करेंगे जो कि ए के लिए भी फर्स्ट होगा और फिर यहाँ इस प्रोडक्शन के लिए एस में भी जाके प्लेस करना होगा उसको। जी, यहाँ पे हम इसको भी ना इसी तरह नेक्स्ट प्लेस करते हैं ताकि इसकी भी तीन जो डिफरेंट प्रोडक्शन है वो आपको समझ आ सकें। फर्स्ट प्रोडक्शन इसकी ये है और सेकंड प्रोडक्शन जो है वो हम देख लेते हैं, वो ये सी डब्ल्यू है और लास्ट प्रोडक्शन जो है वो वी बी है। जी चलिए अब यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ए, यहाँ पे फर्स्ट प्रोडक्शन के लिए देखा जाए तो ये बी है, तो इसका जो हमने देखना है फर्स्ट ऑफ बी पहले फाइंड करेंगे तो वो फर्स्ट ऑफ ए में आएगा, इसी तरह फर्स्ट ऑफ सी फिर वो यहाँ पे आएगा और ये तो वैसे ही बी वी है, ठीक है, वी नॉन टर्मिनल है इस प्रोडक्शन में से, तो हमें जो फर्स्ट मिलेगा वो ये वी मिल जाएगा। इन दोनों प्रोडक्शन के लिए हमें फर्स्ट ऑफ बी और फर्स्ट ऑफ सी फाइंड करने होंगे। तो यहाँ पे देखें फर्स्ट ऑफ बी और फर्स्ट ऑफ सी फाइंड किए हैं एक्स एंड जी जो कि यहाँ पे आए और वी यहाँ से लास्ट टर्मिनल से आए। अगर हम इसको नीचे से ऊपर की तरफ चले ना कि पहले हम सी का फर्स्ट फाइंड करें, बी का करें, फिर ए का, फिर एस का, ये आपके लिए ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो चलिए हम यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं ताकि आपको जो मैं कह रहा हूँ ना कि हम पेंडिंग करते हैं और बाद में देखेंगे। यहाँ पे देखें फर्स्ट हमारे पास अगर देखें सी है तो सी के लिए हमारी प्रोडक्शन है जी, तो इसका फर्स्ट ऑफ सी क्या आएगा, जी, वही नॉन टर्मिनल आ जाएगा जी, ठीक है। फर्स्ट ऑफ बी में हमारे पास ये प्रोडक्शन है बी एक्स सी, अब यहाँ पे हमारा फर्स्ट ये एक्स है, ठीक है, तो यहाँ पे हमने फर्स्ट इसको एक्स ले लिया। अब ए पे आते हैं तो ए पे लिए तीन प्रोडक्शन है हमारी different, A B, A C W, A V B. अब यहाँ पे पहले तो हमने फर्स्ट ऑफ ए इक्वल लेना है फर्स्ट ऑफ बी के, तो फर्स्ट ऑफ बी किसके इक्वल है, ये देखें एक्स के, तो पहले हमने एक्स प्लेस कर दिया। फिर आएगा first of A equal first of C, तो फर्स्ट ऑफ सी क्या है यहाँ पे जी, तो फिर हमने यहाँ पे जी ले लिया, इसको हम बेसिकली प्लस कर रहे होते हैं या ऐड कर रहे होते हैं उसमें। और लास्ट वन हमारे पास ये थर्ड प्रोडक्शन है वी बी, तो यहाँ से हमारा फर्स्ट वी नॉन टर्मिनल ही है, तो हमने उसको नॉन टर्मिनल को यहाँ प्लेस कर दिया। ये ए का फाइंड हो गया। और इसी तरह ए को हमने यहाँ पे एस में प्लेस करना था, और क्योंकि हमने यहाँ से ये और ये दो तो हमने ले लिए थे, वाई और एप्सिलॉन, वो दोनों यहाँ पे हैं, और यहाँ पे स्टार्ट में इस फर्स्ट प्रोडक्शन की वजह से ए एस की वजह से ए का फर्स्ट जो होगा वो एस के फर्स्ट में आएगा। ये मैंने कोशिश की आपको एक्सप्लेन करने की, लेकिन ये कंसेप्ट थोड़े इस तरह के हैं, जब तक आप लोगों का प्रीवियस नॉलेज नहीं होगा इसके बारे में, आपने लेक्चर नहीं सुने होंगे, कंसेप्ट क्लियर नहीं होंगे, तो ये मेरा ख्याल है कि शायद आपके सर के ऊपर से गुजर रही हों चीज़ें, लेकिन इतनी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। अगर आप इन लेक्चर्स को सुने, इस कंसेप्ट को क्लियर करें, ये जो है थ्योरी ऑफ ऑटोमेटा आपका प्री रिक्विजिट है सब्जेक्ट का, पहले आपको उसको क्लियर करना होता है, उसके बाद ये कंपाइलर कंस्ट्रक्शन आप पढ़ते हैं, इसमें बहुत सारी चीज़ें आप जो हैं उसी प्रीवियस उसी सिनेरियो से लेके आगे चल रहे होते हैं। ये फर्स्ट पार्ट था क्वेश्चन का जिसमें हमने first of A B C और एस फाइंड किए हैं। अब इसका सेकंड पार्ट भी है, इसमें यह है कि हमने फॉलो भी फाइंड करने हैं। फॉलो हम किस तरह फाइंड करेंगे, ये हमने उसी तरह इसकी ग्रामर को देखना है जी। यहाँ पे follow of S, follow of S क्या है जी? फॉलो ऑफ एस हम कंसिडर करते हैं हमारा डॉलर साइन, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं हमारे पास फॉलो फॉलो ऑफ ए है, फॉलो ऑफ बी है और फॉलो ऑफ सी है। हमने तीनों को कैलकुलेट करना है। जिसके बाद हम फाइंड करने जा रहे हैं follow of A. Follow of A हम किस तरह फाइंड करेंगे, इसके लिए हमारी प्रोडक्शन यहाँ पे दी गई है। फॉलो ऑफ ए में हमारे पास यहाँ पे तीन प्रोडक्शन है, जिस तरह हमने पहले भी इनको डिफरेंट प्रोडक्शन में डिवाइड कर लिया था। फर्स्ट है हमारे पास बी, फिर सी और फिर सी डब्ल्यू और फिर है वी बी। तो इसमें मैं आपको बताता चलूँ कि हमारे पास आएगा first of S plus follow of S. ये किस तरह आएगा, यहाँ पे अगर देखा जाए तो हमारे पास ए प्रोडक्शन को जो फॉलो कर रहा है वो है एस, और फिर जब ये एस आ रहा है तो हमने इसको फाइंड करें कि नॉन टर्मिनल है। एस क्या है यहाँ पे, नॉन टर्मिनल है। जहाँ पे नॉन टर्मिनल है, अगर यहाँ पे टर्मिनल होता तो फिर हम उसी को कंसिडर करते, लेकिन यहाँ पे नॉन टर्मिनल है तो हमें इसके लिए क्या करना होगा, इसका फर्स्ट और इसके बाद जिस प्रोडक्शन से ये क्रिएट हो रहा है, जो इसको प्रोड्यूस कर रहा है, उसका फॉलो हमने लेना है। प्रोड्यूस भी इसको एस कर रहा है और इसका जो फॉलो है वो भी ये है। तो यहाँ पे हम जो करेंगे, फर्स्ट ऑफ एस हमारे पास ऑलरेडी फाइंड है, ये वाला, ठीक है, यहाँ तक। इसके अंदर हमने एप्सिलॉन को ऐड नहीं करना, फॉलो के अंदर एप्सिलॉन नहीं आता, ये भी एक रूल है। तो हमने यहाँ तक इस चीज़ से ले लिया एक्स जी वी वाई, उसके बाद follow of S, follow of S हमारे पास क्या है, डॉलर साइन, तो हमने इसको साथ ऐड कर लिया, ये फॉलो ऑफ ए फाइंड हो गया। इसके बाद फॉलो ऑफ बी है, फॉलो ऑफ बी में देखा जाए तो हमारे पास यहाँ पे फॉलो ऑफ बी यहाँ से आ रहा है हमारे पास इस प्रोडक्शन में फॉलो ऑफ ए, ठीक है। तो फॉलो ऑफ बी हम क्यों फॉलो ऑफ ए ले रहे हैं, इसकी मैं रीज़न बताता हूँ आपको। हमने यहाँ इस प्रोडक्शन से लिया है, या अगर हम कंसीडर करें ये प्रोडक्शन, यहाँ पे देखें इसके फॉलो में कुछ भी नहीं है। जिसके फॉलो में कुछ भी नहीं होता उसके हम जो उसको प्रोड्यूस कर रहा होता है हम उसका फॉलो लेते हैं। जैसे कि ये अगर हम इसको तीनों को जिस तरह अलग अलग किया हुआ है, ये हम इस प्रोडक्शन को ले रहे हैं ए गोज टू बी, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब कि ये इसको प्रोड्यूस कर रहा है। अब इसके फॉलो में इसके नेक्स्ट आगे कुछ भी नहीं है, यहाँ पे एंड हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, जो इसको प्रोड्यूस कर रहा है उसका फॉलो कंसिडर करेंगे। तो इसका ए का फॉलो क्या है जी, ये हमारे पास मौजूद है ऑलरेडी, ये जो ऊपर हमने लिखा था वही सेम हम कॉपी करें। अब आ जाएगा सी, सी को हम कहाँ से ले रहे हैं जी, जी ये हमारे पास सी मौजूद है, ठीक है, इसका फॉलो करेंगे। और एक हमारे पास यहाँ पे मौजूद है, दो जगह पे इसकी प्रोडक्शन है। अगर हम इसको डिवाइड करके देखें, एक ये प्रोडक्शन है सी डब्ल्यू, इसमें डब्ल्यू इसका फॉलो है, और सेकंड वन जो है हमारे पास यहाँ पे इसका फॉलो कुछ भी नहीं है, मतलब कि यहाँ पे हमें बी का फॉलो ऐड करना होगा और यहाँ पे फिर हमें सिर्फ डब्ल्यू। अब देखें डब्ल्यू तो हमने यहाँ से ले लिया, ठीक है, इसको फॉलो कर रहा है डब्ल्यू, तो यहाँ से पहले हमने डब्ल्यू ऐड किया, उसके बाद सेकंड एक और प्रोडक्शन मौजूद है, उसके फॉलो में कुछ भी नहीं है, जो हमने बी के लिए किया था वही करेंगे। इसको प्रोड्यूस कौन कर रहा है, बी, तो हम किसका फॉलो ले लेंगे, बी का। तो बी का फॉलो हमारे पास ये ऑलरेडी मौजूद है, तो हमने इसको ऐड कर दिया, मैंने साथ लिखा हुआ है, ठीक है। Follow of C plus follow of B, follow of C कहाँ से आया, ये वाला, ठीक है, और इस प्रोडक्शन से जो कि हमने इसको तीनों को डिवाइड किया, और फॉलो ऑफ बी हमने किस वजह से लिया, इस प्रोडक्शन, इस प्रोडक्शन की वजह से यहाँ पे। तो ये हमारा जो है फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, जिसमें हमने फर्स्ट और फॉलो सेट फाइंड करने थे। मैंने कोशिश की आप लोगों को एक्सप्लेन करने की। एक तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सब्जेक्ट है और दूसरा इसमें मे बी आप लोगों के प्रीवियस नॉलेज इतना स्ट्रांग ना हो, तो इस वजह से कोशिश करें कि आप इसको अगर कुछ समझ लें तो बेहतर है, अदरवाइज अपने लेक्चर से आप कंसल्ट कर सकते हैं। लेक्चर मैंने आपको मेंशन कर दिए हैं 18 एंड 19। तो अब चलते हैं जी सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड पार्ट हमने एक पार्सिंग टेबल क्रिएट करना था, जिसको एल एल वन टेबल भी कहा जाता है। यहाँ पे हमारे टर्मिनल आ जाएंगे रोज़ में और कॉलम्स हमारे नॉन टर्मिनल आएंगे। नॉन टर्मिनल के अंदर एप्सिलॉन ऐड नहीं करना, बल्कि हमने डॉलर साइन ऐड करना है। उसके बाद हम क्या करेंगे, हमने यहाँ पे तमाम नॉन टर्मिनल जब लिख लिए तो हम स्टार्ट करेंगे फर्स्ट यहाँ प्रोडक्शन से। फर्स्ट प्रोडक्शन हमने जिस तरह यहाँ पे डिवाइड किया हुआ है तो हम इसी को ले लेते हैं। फर्स्ट प्रोडक्शन हमारे पास ए एस, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो इसका जो फर्स्ट है और इसी इसे जो प्रोड्यूस हो रहा है एस से, उसको हम लेते हैं और हमारे पास फर्स्ट प्रोडक्शन जो है वो इसका हमने फॉलो लेना है। इससे मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ।
ये हमारी फर्स्ट प्रोडक्शन है ए एस। अब इसमें आप अगर आप देखें तो हमारे पास इसके फॉलो सेट में या फर्स्ट सेट के अंदर हमारे पास ये तीन आ रहे हैं एक्स जी वी, ठीक है। अगर हम ये प्रोड्यूस करें इस प्रोडक्शन से तो हमारा जो इसका फर्स्ट है ए, इसमें से हमारे पास तीन नॉन टर्मिनल आ रहे हैं एक्स जी वी, तो ये प्रोडक्शन जो इन तीन के लिए कंसिडर होगी। इसका जो फर्स्ट होगा उस फर्स्ट के तीनों नॉन टर्मिनल जितने भी टर्मिनल्स हो सकते हैं, जैसे यहाँ पे तीन नॉन टर्मिनल है, उसके लिए ये प्रोडक्शन हम वहाँ पे प्लेस करेंगे। अब यहाँ पे फर्स्ट यहाँ पे आएगा क्योंकि मैंने आपको इस तरह बताया एक्स जी वी, ठीक है, वी एक्स जी या जिस सीक्वेंस में भी आपने लिखे हुए इसका सीक्वेंस का कोई इसमें रिलेशन नहीं होता कि आपने किस तरतीब से इनको नॉन टर्मिनल्स को लिखना है, जो भी इसका कॉलम एंड रो के हिसाब से बनेगा आप उसको लिख सकते हैं। तो ये यहाँ पे इन तीनों की वजह से आ गया। नेक्स्ट अगर देखें तो हमारे पास ये मौजूद है। अभी इसमें यहाँ पे नॉन टर्मिनल था तो इस वजह से हम उसका ये वाला सेट लिया था फर्स्ट सेट। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे टर्मिनल है तो डायरेक्टली हम इसी टर्मिनल में चले जाएंगे वाई, यहाँ पे हमारे पास एस रो और वाई कॉलम में हम इसको प्लेस करेंगे। सेकंड प्रोडक्शन कौन सी, ये वाली, ठीक है, ये इसको प्रोड्यूस करेगा। और लास्ट वन एप्सिलॉन जो है, जब एप्सिलॉन आ जाएगा फिर आपने क्या करना है, आपने इस जो इसको प्रोड्यूस कर रहा है उसके फॉलो में, इस यहाँ पे हम फर्स्ट में जा रहे थे, यहाँ पे हमने जब एप्सिलॉन आ जाएगा फिर आपने क्या करना है, जो उसको प्रोड्यूस कर रहा है उसके फॉलो में। अब एस का फॉलो आप लोगों को पता है, हमने यहाँ पे फाइंड किया था डॉलर साइन, तो यहाँ पे हम इसको डॉलर साइन भी ले जाएंगे। और ये प्रोडक्शन कौन सी है, ये वाली, क्योंकि इसकी तीन प्रोडक्शन थी, हमने तीनों को हैंडल किया है। फर्स्ट हमने ये किया था तो हमें फर्स्ट ऑफ ए में जाना पड़ा, फर्स्ट ऑफ ए में तीन टर्मिनल्स थे, उन तीनों टर्मिनल्स के लिए हमने लिखा। इसमें आए हैं तो हमारे पास फर्स्ट एक ही टर्मिनल था, तो इस हम डायरेक्टली इसी टर्मिनल वाई में चले गए। और आपने ये ज़हन में रखना है कि प्रोडक्शन उसकी वही लिखनी है, जिस तरह इसकी तीन प्रोडक्शन है, अगर हम इसके लिए ले रहे थे तो तीन टर्मिनल थे, तो इसके तीनों टर्मिनल में हमने वो प्रोडक्शन लिखी है S goes to A S. अगर हमने ये वाला कंसिडर किया था तो इसमें हमने ये वाई वाली लिखी है। अगर ये हम लास्ट एप्सिलॉन वाली ले रहे हैं और इसको हम डॉलर साइन वाले कॉलम में लिखेंगे तो उसके लिए हम ये लिखने जा रहे हैं। अब सेकंड देखते हैं, सेकंड हमारे पास ए मौजूद है। ए में हमारे पास तीन प्रोडक्शन है, बी, सी डब्ल्यू और वी बी जी। यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे हमारे पास बी मौजूद है, तो इस बी के आगे फर्स्ट कहाँ पे हम लिखे हुए हैं, हमारे पास बी का फर्स्ट हमारे पास एक्स मौजूद है, तो हम ये देखें इसको एक्स में प्लेस कर रहे हैं, ए गोज टू बी, ये वाली प्रोडक्शन इसको हमने लिया है, first A goes to B यहाँ पे, या ए प्रोड्यूस बी यहाँ पे आ गया। अब सेकंड हम यहाँ पे देखते हैं ए सी डब्ल्यू। अब सी भी नॉन टर्मिनल है तो सी के हम फर्स्ट में आ जाते हैं, सी के फर्स्ट कौन सा है, जी है, तो यहाँ पे प्रोडक्शन कौन सी लिखी जाएगी, ए सी डब्ल्यू जी, ए सी डब्ल्यू उसके जी के नीचे लिखा गया। अब थर्ड वन जो है ए वी बी, अब वी हम नॉन टर्मिनल है, डायरेक्टली इसी में चले जाएंगे, ए वी बी कहाँ पे लिखा जाएगा, वी के नीचे, ठीक है। तो ये हमने सेकंड रो के भी फिल कर लिया। अब आ जाता है बी जी। अगर बी को देखें तो हमारे पास ये एक ही प्रोडक्शन है एक्स सी, तो यहाँ पे इसको हम किसके नीचे प्लेस करेंगे, एक्स के नीचे।
जी एक्स सी, एक्स के नीचे हमने प्लेस कर दिया। लास्ट वन हमारे पास है सी जी, ये हमारी प्रोडक्शन किसके नीचे आएगी, जी टर्मिनल के नीचे। तो जी टर्मिनल हमारे पास यहाँ पे मौजूद है। बाकी जितने भी आपके ये बच गए हैं रोज़ एंड कॉलम्स के लिहाज से सेल्स जो हैं आप उनको डैश लगा दें या वो एम्प्टी कंसिडर होंगे। तो ये आपका पार्सिंग टेबल या आप इसको एल एल वन टेबल कह सकते हैं, ये हमने जनरेट किया है। और इसके लिए मैंने आपको रेफरेंस भी प्रोवाइड किया है कि आपके पास यहाँ पे एग्जांपल भी दी गई है। आप कोशिश करें कि लेक्चर्स अगर सुन लेते हैं तो आपको उसको एग्जांपल को भी क्लियर कर सकेंगे, समझ सकेंगे और आपको इस टेबल की भी समझ आ सकेगी। तो जी स्टूडेंट्स, ये आज की Assignment थी CS606, बल्कि यहाँ पे मैं करेक्शन कर देता हूँ इसके टाइटल में, ठीक है, CS606 compiler construction assignment number 3। और ये चीज़ें मैंने एक्स्ट्रा लिखी हुई हैं, आपको ज़रूरत नहीं है, ये मैंने आप जस्ट एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पे मेंशन की थी। मैं इनको यहाँ से रिमूव कर देता हूँ ताकि आपका Solution जो है वो एम्बिगस ना हो। और इसी तरह हमारे पास ये चीज़ें भी जो मैंने लिखी हुई हैं ये भी आप लोगों को जस्ट एक्सप्लेन करने के लिए मैंने लिखी थी, इसका और कोई पर्पज़ नहीं था क्योंकि हमने कैलकुलेशन जो है वो ख़ुद करनी होती है, और लेकिन रूल हम यही फॉलो कर रहे होते हैं जो मैंने आपको एक्सप्लेन किए थे। जी स्टूडेंट्स, ये फाइल जो है इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को प्रोवाइड कर दूँ। अदरवाइज़ आपने जस्ट ये इतना फिल करना है, ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन, और ये सेकंड आपने टेबल बनाना है, या आप इसको फॉलो करके देखते हुए भी बना सकते हैं और इसको समझ भी सकते हैं। जी स्टूडेंट्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको इस तरह के और Assignment Solution मिल सकें, और इस वीडियो को लाइक और कमेंट लाजमी कीजिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।